Hi friends, welcome to my channel. आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी केक की रेसिपी जिसे आप इजीली घर पे बना सकते हैं और ये है sooji cake. खाने में बहुत टेस्टी है, बहुत ही कम सामान में बनके रेडी हो जाता है और बच्चों को तो वैसे भी केक बहुत ज़्यादा पसंद है, तो आप इस तरीके से sooji cake बच्चों को बना के दीजिए, बहुत पसंद आएगा। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। sooji cake बनाने के लिए सबसे पहले हम पाउडर शुगर रेडी करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने ये चीनी ली है, ये पौना कप के करीब चीनी है और अब इसे हम जार में डालेंगे और इसका एकदम फाइन पाउडर बना के रेडी कर लेंगे। तो अच्छे से इसको पीस लेना है और ये देखिए केक के लिए पाउडर शुगर बन के रेडी है, एकदम फाइन पिसा है। अब लेंगे मिक्सिंग बाउल और इसमें हम डालेंगे दही। तो आपको यहाँ पे फ्रेश दही लेनी है, ज़्यादा खट्टी वाली दही नहीं लेनी है। तो ये दही है आधा कप और दही डालने के बाद अब इसमें हम डालेंगे पाउडर शुगर जो हमने रेडी किया है। साथ ही में डाल देंगे ऑयल। तो ऑयल यहाँ पे हमें चाहिए एक चौथाई कप। तो आप ऑयल की जगह पे अनसॉल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर देसी घी का यूज़ भी कर सकते हैं। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद आपको मिक्सचर कुछ इस तरीके का दिखेगा, एकदम क्रीमी हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है केक में, तो ज़रूर डालिएगा। अगर नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। आप सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए ये रेडी है, इसे उठा के हम साइड में रखेंगे। अब हम फिर से सेम जार लेंगे और इसमें हम डालेंगे सूजी। तो ये मैंने डेढ़ कप सूजी ली है मेजरिंग कप से नाप के। ये सारी सूजी हम जार में डालेंगे और इसको भी पीस लेंगे। तो बिल्कुल एकदम फाइन पाउडर हमें इसका नहीं बनाना है सूजी का, हल्का सा पीसेंगे क्योंकि ये सूजी थोड़ी सी मोटी है तो इसलिए हमें इसे बहुत ही हल्का सा पीसना है। ये देखिए अब इसे हम डाल देंगे इस मिक्सचर में जो हमने रेडी किया है। तो थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। यहाँ पे ये जो मैंने सूजी ली है, पाउडर शुगर लिया है और ऑयल लिया है, ये मेजरिंग कप से नाप के लिया है क्योंकि अगर आप केक बना रहे हैं तो इसके लिए परफेक्ट मेज़रमेंट होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो केक अच्छा नहीं बनता है। तो ये सारी सूजी हमने इसमें डाल दी है और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ये लग रहा है कि ये थोड़ा सा गाढ़ा है तो आप इसमें दूध ऐड कर सकते हैं थोड़ा सा, लेकिन मैंने यहाँ पे दूध ऐड नहीं किया है। तो एक बार इसे अच्छे से हम फेंट लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम अच्छे से फेंट लेना है। अब हम इसे ढक के रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए, क्योंकि सूजी को फूलने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो इसलिए हम इसे ढक के रख देते हैं।
अब दूसरी साइड यहाँ पे हम छोटा बाउल लेंगे और इसमें डाल देंगे tutti frutti. तो ये मैंने आधा कप यहाँ पे लिया है, आप किसी भी कलर की डाल सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास तीन चार कलर हैं, तो ये सारी tutti frutti हम इसमें डाल देंगे। तो क्या है, ये tutti frutti थोड़ी सी चिपकती है, तो इसके लिए हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा मैदा। एक छोटा चम्मच हम इसमें मैदा डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। मैदे को डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और देखेंगे आप जो ये tutti frutti है एकदम अलग अलग हो गई है, चिपक नहीं रही है। तो इसे भी उठा के हम साइड में रख देते हैं। ये देखिए, अब ये वाला केक हम बना रहे हैं कढ़ाई में, या आप कोई भी पतीला ले सकते हैं या कुकर में भी आप बना सकते हैं। तो कढ़ाई को हमें प्रीहीट करना होगा, उसके लिए हमें चाहिए नमक। तो ये नमक मेरा पहले का कई बार यूज़ किया हुआ है, इसलिए थोड़ा सा इसका कलर अलग रख रहा है। नमक को इस तरीके से हम फैला देंगे, गैस की फ्लेम को कर देंगे लो टू मीडियम और इसे ढक के हम प्रीहीट करेंगे आठ से दस मिनट तक। तो बीच में एक स्टैंड भी रख देंगे और इसे ढक देते हैं। और अब केक बनाने के लिए कोई भी आप ट्रे ले सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी आप ट्रे ले रहे हैं उसके ऊपर पहले आपको बटर पेपर लगा देना है इस तरीके से, जैसे यहाँ पे मैंने लगाया है। और बटर पेपर के ऊपर भी हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे। इससे क्या है, जब हम केक को इसमें से निकालेंगे तो निकालने में आसानी होगी, केक चिपकेगा नहीं। और यहाँ पे पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं इस बैटर को रखे हुए और आप देखेंगे सूजी काफ़ी फूल गई है और ये बैटर भी काफ़ी थिक है। अब इसमें हम डालेंगे दूध। तो दूध यहाँ पे आपको चाहिए बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे। तो ये मैंने आधा कप दूध लिया है, सारा नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। जितनी ज़रूरत है उतना ही दूध डालेंगे। अगर बहुत ज़्यादा पतला बैटर हो गया तो केक अच्छा नहीं बनेगा और बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया तो भी अच्छा नहीं बनेगा। तो जितनी हमें ज़रूरत है उतना हम इसमें दूध डालेंगे। तो आधा कप दूध है, पूरा मैंने यहाँ पे यूज़ नहीं किया है, थोड़ा सा बच गया है। तो अभी थोड़ा सा दूध हम इसमें और डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, केक के लिए जो बैटर की कंसिस्टेंसी है वो कुछ इस तरीके की होनी चाहिए। बहुत ज़्यादा पतला बैटर भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा बैटर भी नहीं होना चाहिए। बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है केक के लिए। अब इसमें हम डाल देंगे बेकिंग पाउडर एक चम्मच, साथ ही में डालेंगे बेकिंग सोडा आधा चम्मच, आधा छोटी चम्मच डालेंगे इसमें बेकिंग सोडा। और इसी चम्मच से नाप के हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच वनीला एसेंस। और साथ ही में हम इसमें डाल देंगे tutti frutti जो हमने ये मिक्स करके रखी है। तो ये सारी हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये देखिए, अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया है और अब चलते हैं, इसे हम केक टिन में डाल देते हैं। तो जब ये बैटर हम केक टिन में डालेंगे तो ऊपर तक नहीं भरेंगे, थोड़ा सा खाली छोड़ देंगे, क्योंकि जब हम इसे बेक करेंगे तो बेक बेक करते समय ये केक थोड़ा सा फूलता है। अगर आप इसे ऊपर तक पूरा भर देंगे ना तो ये केक बाहर निकल जाएगा, इसलिए थोड़ा सा खाली छोड़ना है। और बैटर डालने के बाद इस तरीके से हल्का सा हम इसको टैप कर लेंगे। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे थोड़े से बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। तो मैंने यहाँ पे काजू बादाम लिए हैं, बिल्कुल बारीक इस तरीके से कट कर लिए हैं, ये डाल देंगे। अगर आपके पास ड्राई फ्रूट्स नहीं है तो आप इसके ऊपर टूटी फ्रूटी भी डाल सकते हैं या ड्राई फ्रूट्स और टूटी फ्रूटी दोनों ही डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद फिर से एक बार इसको टैप करेंगे। अब चलते हैं इसे बेक करने के लिए। यहाँ पे ये जो कढ़ाई है अच्छे से गर्म हो चुकी है, आठ से दस मिनट हो चुके हैं इस कढ़ाई को प्रीहीट होते हुए और बहुत ही गर्म कढ़ाई है, तो थोड़ा सावधानी से इसमें आप ये केक बेक करने के लिए रखें। गैस की फ्लेम आपको लो टू मीडियम ही रखनी है और लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसे ढक के बेक करेंगे तीस से पैंतीस मिनट तक। इतना टाइम तो लग ही जाएगा इस केक को बेक होने में। बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, बीच-बीच में आपको इसका ढक्कन नहीं हटाना है, नहीं तो कढ़ाई का टेम्परेचर कम हो जाएगा और केक को बेक होने में थोड़ा सा टाइम और लगेगा। इसलिए पहले आपको टोटल 25 मिनट तक इसका ढक्कन बिल्कुल भी नहीं हटाना है। उसके बाद आप चेक करें, अगर आपको लगता है कि केक कच्चा है तो आप इसे और बेक कर सकते हैं। तो टोटल मैंने इसको 35 मिनट तक बेक किया है। बीच में चेक किया था 25 मिनट के बाद ये थोड़ा सा कच्चा था। तो चेक करने का तरीका ये है, टूथपिक लेंगे और बिल्कुल बीच में डालेंगे। अगर जैसे ही आप इसे बीच में डालेंगे तो आप देखेंगे टूथपिक के ऊपर बिल्कुल भी बैटर नहीं है, इसका मतलब केक अच्छे से बेक हो गया है। अगर आपको लगता है टूथपिक के ऊपर थोड़ा सा बैटर है तो आप इसे दोबारा से पाँच या दस मिनट के लिए बेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे केक बन के रेडी है, ये ठंडा भी हो गया है। अब हम इसे इसमें से निकाल लेते हैं। तो जब ये ठंडा हो जाए उसके बाद ही आप इसे इसमें से निकालें। चाकू से हल्का सा साइड से कर देंगे और इसको इस तरीके से उल्टा करेंगे, हल्का सा टैप करेंगे और ये लीजिए, ये हमारा बहुत ही टेस्टी sooji cake बन के रेडी है। ये जो बटर पेपर है इसे हम हटा लेते हैं और आप देख सकते हैं केक देखने में कितना यम्मी लग रहा है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से sooji cake, आपको ये बहुत पसंद आएगा। अब हम क्या करेंगे, जो इसकी साइड्स है ना उसको कट कर देंगे, क्योंकि ये थोड़ी सी हार्ड होती है तो इसकी साइड को हम कट कर देंगे। और साइड को कट करते समय ये जो थोड़ी सी टूटी फूटी बच गई है इसको हम ऊपर डाल देते हैं। तो ये मैं टूटी फूटी इसके ऊपर डाल देती हूँ। और ये लीजिए, बहुत ही यम्मी हमारा ये sooji cake बन के रेडी है। अब मैं आपको इसे काट के दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है और बहुत ही टेस्टी बना है। तो एक बार तो ट्राई करना बनता है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप इसे बार-बार बना के खाएंगे। तो ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है, बहुत ही आसानी से कट गया है और एकदम स्पॉन्जी है।
आज की मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। हम जल्दी ही मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।